Daily current affairs 2020 19 March 2020 आप लोगों के लिए 19 मार्च से संबंधित जो भी current affairs है उन सारी current affairs के क्वेश्चन और उसके आंसर मैं आज की इस वीडियो में लेके आया हूं। ये current affairs आपको UPSC, SSC, बैंक्स, RAILWAY और सभी राज्यों से जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं उनमें आपको मदद मिल सकती है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिए। Question number first, Indian Super League ISL football 2020 का खिताब किस टीम ने जीता? आपका आंसर है यहाँ पे C ATK. Indian Super League Indian Super League ISL भारतीय व्यावसायिक फुटबॉल लीग है। इसका गठन 2013 में भारत में फुटबॉल को प्रोत्साहित करने व भारतीय फुटबॉल को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लाने के लिए किया गया था। इंडियन सुपर लीग फुटबॉल 2020 का खिताब एटलेटिको डी कोलकाता ने जीत लिया है। हाल ही में संपन्न हुए आईएसएल के छठे सीजन के फाइनल में एटीके ने चेन्नईयन को हराकर विजेता बना। क्वेश्चन नंबर दो, आयुध निर्माणी दिवस यानी कि ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड डे कब मनाया जाता है? और यहाँ पे आपका उत्तर है 18 मार्च। 18 मार्च को आयुध निर्माणी दिवस मनाया जाता है। प्रत्येक वर्ष 18 मार्च को भारत में आयुध निर्माणी दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य रक्षा संबंधी उत्पादों के व्यापक उत्पादन को विकसित करना है। इस दिवस पर पूरे देश में जगह-जगह रक्षा उपकरणों की प्रदर्शनी और आयुध दौड़ का आयोजन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन, हाल ही में किस राज्य ने कोविड 19 को महामारी घोषित किया है? और यहाँ पे आपका उत्तर है बिहार। बिहार राज्य में कोविड 19 को महामारी घोषित कर दिया गया है। इससे सरकार को किसी भी महामारी से निपटने के लिए कुछ विशेष अधिकार मिलेंगे। कोविड 19 से पीड़ित यदि कोई संदिग्ध व्यक्ति अस्पताल में भर्ती होने या अलग रखे जाने से मना करता है तो अधिकारियों को उसे जबरदस्ती 14 दिन के लिए अस्पताल में भर्ती करने का अधिकार मिल जाता है। जिला प्रशासन उपचार से इनकार करने वाले व्यक्ति को गिरफ्तार भी किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर फोर, भारत में आर्थिक विकास का अनुमान वर्तमान में कितना कर दिया गया है? और यहाँ पे आपका उत्तर है ए पांच दशमलव दो प्रतिशत। Global rating agency S and P ने 2020 के लिए भारत के आर्थिक विकास के अनुमान को घटाकर 5.2% कर दिया है। एजेंसी ने कहा है कि कोरोना वायरस महामारी का संक्रमण फैलने के कारण वैश्विक अर्थव्यवस्था मंदी की तरफ जा रही है। इससे पहले एजेंसी ने 2020 के लिए भारत की ग्रोथ रेट के अनुमान को 5.7 रखा था। शेख मुजीबुर रहमान निम्न में से किस देश से संबंधित हैं जिनकी सौवीं जयंती हाल ही में मनाई गई है? और यहाँ पे आपका उत्तर है सी बांग्लादेश। शेख मुजीबुर रहमान बांग्लादेश के संस्थापक नेता, महान अगुवा एवं प्रथम राष्ट्रपति थे।
उन्हें समानता बांग्लादेश का जनक कहा जाता है। वे आवामी लीग के अध्यक्ष हैं। उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ सशस्त्र संग्राम की अगुवाई करते हुए बांग्लादेश को मुक्ति दिलाई। इनका जन्म 17 मार्च 1920 को हुआ और इनकी हत्या 15 अगस्त 1975 को ढाका, बांग्लादेश में कर दी गई। भारत में किस तिथि को राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस के रूप में मनाया जाता है? और यहाँ पे आपका उत्तर है 16 मार्च। भारत सरकार प्रत्येक वर्ष 16 मार्च को राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाती है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य लोगों में टीकाकरण के प्रति जागरूकता फैलाना है। ऐसी कई बीमारियां हैं जिनका टीकाकरण अगर सही समय पर नहीं किया जाता है तो वो घातक बीमारी का रूप ले सकती है। इस दिन छोटे बच्चे और गर्भवती महिलाओं को टीके लगाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में सार्क के सदस्य देशों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए संवाद किया। इस संवाद और संगठन के संदर्भ निम्न कथनों पर विचार करें। सबसे पहला, इस संवाद का उद्देश्य अगली सार्क शिखर बैठक पर रणनीति तैयार करना था। दूसरी, पाकिस्तान का कोई भी प्रतिनिधि इस बैठक में शामिल नहीं था। तीसरी, अफगानिस्तान इस संगठन का सदस्य है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन सत्य है, आपको सही जवाब देना है। तो यहाँ पे आपका सही उत्तर है केवल तीन। अफगानिस्तान इस संगठन का सदस्य है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 मार्च को सार्क के सदस्य देशों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए संवाद किया। इस संवाद का उद्देश्य कोविड 19 कोरोना वायरस बीमारी से निपटने के लिए संयुक्त रूप से एक सशक्त रणनीति तैयार करना था। विश्व उपभोक्ता दिवस, वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे कब मनाया जाता है? और यहाँ पे आपका उत्तर है 15 मार्च को। 15 मार्च को पूरे विश्व में विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने का मुख्य उद्देश्य उपभोक्ताओं या ग्राहकों को उनके हितों के लिए बनाए गए उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम और उसके अंतर्गत आने वाले कानूनों की जानकारी देना है। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के सह संस्थापक बिल गेट्स ने हाल ही में किस पद से इस्तीफा दिया है? तो यहाँ पे आपका उत्तर है board of directors. Board of directors के पद से माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के सह संस्थापक बिल गेट्स ने हाल ही में इस्तीफा दिया। बिल गेट्स ने 14 मार्च को अपने कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स से इस्तीफा दिया। गेट्स के इस्तीफा के बाद अब कंपनी में केवल 12 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होंगे। उन्होंने कंपनी के लिए मौजूदा सीईओ सत्या नडेला और अन्य अधिकारी के सलाहकार के रूप में काम करने, करते रहने की बात कही है। Question number ten, BBC world history magazine द्वारा कराए गए एक सर्वेक्षण में greatest leader of all time चुना गया है। तो यहां पे आपका उत्तर है भारत के महाराजा रंजीत सिंह को।
बीबीसी वर्ल्ड हिस्ट्री मैगजीन द्वारा कराए गए एक सर्वेक्षण में भारत में सिख साम्राज्य के 19वीं सदी के शासक महाराजा रंजीत सिंह को greatest leader of all time अब तक के सबसे महानतम नेता चुना गया है। क्वेश्चन नंबर 11, विश्व किडनी दिवस कब मनाया जाता है? और यहाँ पे आपका उत्तर है मार्च महीने के हर दूसरे गुरुवार को विश्व किडनी दिवस मनाया जाता है। इस वर्ष 2020 में 12 मार्च को यह दिवस मनाया गया। यह वैश्विक स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता अभियान है। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य किडनी के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाना है। भारतीय खिलाड़ी जिनका चयन आईसीसी की महिला टी ट्वेंटी विश्व कप टीम 20 के लिए किया गया है, यहाँ पे तीन नाम है, पहला पूनम यादव, दूसरा शेफाली वर्मा और तीसरा हरमनप्रीत कौर। और आपको इसके अनुसार से आंसर देनी है। तो यहाँ पे आपका उत्तर है बी, ऑप्शन बी एक और दो, यानी कि पूनम यादव और शेफाली वर्मा को हाल ही में भारतीय खिलाड़ी के रूप में आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप टीम के लिए चुना गया है। वह इकलौती भारतीय क्रिकेटर है जिनका चयन इस टीम के प्लेइंग 11 लिए किया गया है। वहीं 16 वर्षीय शेफाली वर्मा को 12वें खिलाड़ी के रूप में टीम में शामिल किया गया है। अब वीडियो के लास्ट में आप सभी दर्शकों के लिए एक मेरा सवाल है कि बीबीसी द्वारा Indian sports woman of the year से सम्मानित किन्हें किया गया है? आपका ऑप्शन है पीवी सिंधु, दूती चंद, एमसी मैरी कॉम और मानसी ज्योतिष। अगर आपको इसके जवाब पता है तो कृपया करके वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में इसके सही उत्तर को कमेंट्स करें। और यहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ फाइल मिल जाती है और जिसमें कि आपको सारा आंसर भी दिया गया है। आप इसे डाउनलोड करें और इसे अपनी तैयारी करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद।